कंपनी का नाम है बिसिल प्लास्ट लिमिटेड। इसके करंट स्टॉक का प्राइस दो रुपये सतसठ पैसे है। इस कंपनी ने अब तक छह सौ पिचासी परसेंट का रिटर्न दिया है। अब चेक करते हैं इस कंपनी के मार्केट कैप को। कंपनी का मार्केट कैप 14.4 करोड़ का है। अब चेक करते हैं इस कंपनी के पी रेशियो को। कंपनी का पी रेशियो 72.1 परसेंट है। अब चेक करते हैं इस कंपनी के आर ओ सी को। तो कंपनी का R O C twenty four point two percent है। अब चेक करते हैं इस कंपनी के आर ओ ई को। कंपनी का R O E twenty four point two percent है। अब चेक करते हैं इस कंपनी के स्कोर कार्ड को। तो कंपनी की परफॉर्मेंस लो है, वैल्यूएशन हाई है और ग्रोथ के चांसेस लो है। अब चेक करते हैं इस कंपनी के रेवेन्यू को। 2015 में इस कंपनी का रेवेन्यू था जीरो रुपीस, जो कि 2023 में बढ़कर हो गया है चार करोड़। अगर इस कंपनी के 2015 से 2019 तक के डेटा को देखें तो 2017 में इस कंपनी ने 6 लाख कमाए थे, जिसके बाद 2019 में इस कंपनी ने 6 लाख कमाए थे। 2020 में इस कंपनी ने अपना रेवेन्यू जनरेट करना शुरू किया। 2020 में इस कंपनी ने 1.24 करोड़ कमाए, 2021 में 0.98 करोड़, 2022 में 1.51 करोड़ और 2023 में 4.03 करोड़। अब चेक करते हैं इस कंपनी की नेट इनकम। 2015 में इस कंपनी की net income minus zero point zero nine lakh थी, यानी कि इस कंपनी को 9 लाख का नुकसान हुआ था, जो कि 2023 में बढ़कर हो गया है 0.18 करोड़। और अगर इस कंपनी का ओवरऑल रेवेन्यू देखें तो 2015 से 2021 तक इस कंपनी ने लगातार लॉस ही किए हैं। 2022 में इस कंपनी ने 1 लाख की इनकम की थी और 2023 में वो बढ़कर हो गई है 18 लाख। अब चेक करते हैं इस कंपनी की सेल्स को। 2015 में इस कंपनी की सेल थी जीरो रुपीस, जो कि 2018 तक जीरो रुपीस ही रही थी। 2019 में इस कंपनी ने 6 लाख की सेल की थी, जो कि 2020 में बढ़कर 1.24 करोड़ की हो गई। 2021 में वो 0.98 करोड़ की हो गई। 2022 में 1.51 करोड़ की और 2023 में 4.03 करोड़ की सेल की। अब चेक करते हैं इस कंपनी की शेयर होल्डिंग को। कंपनी के प्रमोटर्स के पास कंपनी का 0.04% शेयर है। म्यूचुअल फंड, डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन और फॉरेन इंस्टीट्यूशन में इस कंपनी का एक भी शेयर नहीं है और रिटेल इन्वेस्टर्स के पास कंपनी के 99.96% शेयर है। अब चेक करते हैं इस कंपनी की शेयर होल्डिंग हिस्ट्री को। तो कंपनी के प्रमोटर्स लगातार अपनी होल्डिंग बेच रहे हैं। इस कंपनी के प्रमोटर्स के पास कंपनी के मात्र 0.04% शेयर है। तो दोस्तों आपको इस कंपनी में इन्वेस्ट नहीं करना चाहिए।
और अगर आपने अब तक अपना डीमैट अकाउंट ओपन नहीं किया तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगा, वहां से आप अपना डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हैं। और अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और ऐसी वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।